bjp के वरिष्ठ नेता मुरली मनोहर जोशी से भी पीएम मोदी ने की मुलाकात। मुरली मनोहर जोशी ने कहा, हमने पेड़ लगाया था, अब वो फल देने लगा है, देश को मिले फायदा। bjp को मिली भारी जीत पर मुरली मनोहर जोशी ने कहा, अब पीएम मोदी की जिम्मेदारी और बढ़ गई है। पीएम मोदी से मुरली मनोहर जोशी की मुलाकात के बाद अमित शाह ने ट्वीट कर लिखा, मुरली मनोहर जोशी जी ने अपना संपूर्ण जीवन bjp के विस्तार और देश में शिक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ करने में समर्पित किया है। केंद्रीय कैबिनेट दल की बैठक में सोलहवीं लोकसभा को विघटित करने का प्रस्ताव रखा जाएगा। कैबिनेट के प्रस्ताव के बाद narendra modi प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देंगे। लोकसभा चुनाव में ऐतिहासिक जीत के बाद शुरू हुई नई सरकार के गठन की प्रक्रिया। दिल्ली में आज bjp की केंद्रीय कैबिनेट दल की बैठक। मौजूदा लोकसभा का कार्यकाल तीन जून को खत्म हो रहा है। नई लोकसभा के गठन के लिए तीनों चुनाव आयुक्त राष्ट्रपति से मुलाकात करेंगे। नवनिर्वाचित उम्मीदवारों की लिस्ट सौंपेंगे। अट्ठाईस मई को काशी जा सकते हैं पीएम मोदी। रोड शो के अलावा धन्यवाद सभा को भी कर सकते हैं संबोधित। दूसरे कार्यकाल में पीएम मोदी की पहली विदेश यात्रा किर्गिस्तान और जापान से शुरू होगी। अगले सात महीने में फ्रांस, रूस, थाईलैंड और ब्राजील की करेंगे यात्रा। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने शनिवार को कालीघाट के पार्टी मुख्यालय में बुलाई बैठक। टीएमसी के प्रदर्शन और bjp की प्रचंड जीत पर किया जाएगा मंथन। bjp की जीत के बाद पश्चिम बंगाल के कूच बिहार में हिंसक घटनाएं। bjp कार्यकर्ताओं के साथ टीएमसी समर्थकों की झड़प। bjp के बारह कार्यकर्ता घायल। पश्चिम बंगाल में हुगली में भी bjp कार्यकर्ताओं पर हमला। टीएमसी के कार्यकर्ताओं पर आरोप। bjp की जीत का जश्न मना रहे लोगों को पीटा, दो घायल। नतीजों के बाद हावड़ा के शालीमार इलाके में हिंसा। टीएमसी bjp कार्यकर्ता आपस में भिड़े, कई लोग घायल। कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने पच्चीस मई को बुलाई दिल्ली में बैठक। लोकसभा चुनाव में हार पर होगी चर्चा। पार्टी नेतृत्व में बदलाव को लेकर भी बातचीत संभव। पंजाब के सीएम अमरिंदर सिंह की नवजोत सिंह सिद्धू से नाराजगी जारी। पाकिस्तान के सेना अध्यक्ष बाजवा से गले मिलने पर फिर ऐतराज जताया। चुनाव के दौरान भी मनमुटाव सामने आया था।
एम पी में कांग्रेस की करारी हार पर छब्बीस मई को मैराथन बैठक करेंगे सीएम कमलनाथ, मंत्रियों पर कार्रवाई कर सकती है पार्टी। बिहार में हार के बाद महागठबंधन पर कांग्रेस ने उठाए सवाल। कांग्रेस नेता सदानंद सिंह ने कहा, कांग्रेस को नजरअंदाज करने का मिला परिणाम। बेंगलुरु में कुमारस्वामी कैबिनेट बैठक के बाद बोले डिप्टी सीएम जी परमेश्वर, कहा एच डी कुमारस्वामी के नेतृत्व में हमारा गठबंधन रहेगा जारी।
यूपी में प्रियंका गांधी वाड्रा सरदार नहीं रहीं, प्रचार वाली ज्यादातर सीटों पर मिली हार।
मुंबई में प्रिया दत्त को हराने के बाद पूनम महाजन ने पीएम मोदी को दिया जीत का श्रेय, कहा जनता ने मुझे विश्वास जताया है, पूरी मेहनत से काम करूंगी। पूर्व विदेश मंत्री एस एम कृष्णा ने पीएम मोदी को बताया देश के भविष्य के लिए बेहतर प्रधानमंत्री, कहा राहुल गांधी कभी गंभीर राजनेता नहीं रहे। लोकसभा चुनाव में bjp की बम्पर जीत के बाद All India Muslim Personal Law Board ने मुसलमानों को लिखा खत, कहा मायूस न हो, सख्त हालात हैं, गुजर जाएगा वक्त, शुरू हुआ विवाद। All India Muslim Personal Law Board के लेटर को जेडीयू ने जनमत का अपमान बताया, कहा मुस्लिम पीएम मोदी के सबका साथ सबका विकास वाले सिद्धांत पर यकीन करें। ए I am I am नेता असदुद्दीन ओवैसी ने कहा देश में केवल हिंदू वोट बैंक है, मुस्लिम वोट बैंक नहीं। ए I am I am नेता असदुद्दीन ओवैसी ने कहा देश में केवल हिंदू वोट बैंक है, मुस्लिम वोट बैंक नहीं। शरद पवार ने समर्थकों का किया धन्यवाद, कहा चुनाव के बाद ई वी एम को दोष देने की मंशा नहीं। नेशनल कॉन्फ्रेंस की जीत पर फारूक अब्दुल्ला ने जताई खुशी, जम्मू में समर्थकों के साथ डांस किया। जम्मू कश्मीर के पूर्व सी एम फारूक अब्दुल्ला की सरकार को नसीहत, कहा अगर वतन को बचाना है तो पड़ोसी से रिश्ते अच्छे बनाने होंगे, पाकिस्तान को मुश्किल में बताया। यू पी के सी एम योगी आदित्यनाथ ने bjp की जीत को बताया पांच साल की कामयाबी का नतीजा, कहा जनता ने नकारात्मक राजनीति को हराया। यू पी के डिप्टी सी एम दिनेश शर्मा ने bjp की जीत का श्रेय मोदी अमित शाह की जोड़ी को दिया, कहा जनता ने वंशवाद को पूरी तरह नकार दिया। धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए पर फारूक अब्दुल्ला का बयान, कहा मोदी चाहे जितने शक्तिशाली हो जाएं, इसे हटा नहीं सकते। जम्मू कश्मीर bjp अध्यक्ष रविंद्र रैना ने धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को राज्य की जनता के मानवाधिकार का हनन बताया, कहा जितनी जल्द होगा हम दोनों धाराओं को हटाएंगे। शिवसेना ने पीएम मोदी को दी ऐतिहासिक जीत की बधाई, सामना में लिखा मोदी ही देश के भाग्य विधाता हैं, मोदी के सामने विरोधी सूखे पत्तों की तरह उड़ गए। सामना में शिवसेना ने राहुल गांधी के सभी आरोपों को झूठा बताया, लिखा जनता ने राहुल के सभी आरोपों को सिरे से नकार दिया। अरुणाचल प्रदेश विधानसभा में bjp ने अकेले पार किया बहुमत का आंकड़ा, साठ सीट की विधानसभा में अब तक तैंतीस सीट जीती, पेमा खांडू ही होंगे मुख्यमंत्री। अरुणाचल प्रदेश में पेमा खांडू के शपथ ग्रहण की सभी तैयारियां पूरी, पीएम मोदी के भी शामिल होने की अटकलें, प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह के बाद हो सकता है शपथ ग्रहण। वाराणसी सीट पर पीएम मोदी की बढ़त पर मुस्लिम महिलाओं का जश्न, एक दूसरे को गले मिलकर बधाई दी। bjp की जीत पर लखनऊ की एक मस्जिद में बांटी गई मिठाई, लड्डू से मुंह मिठाकर रोजेदारों ने खोला रोजा। देश के साथ विदेश में भी भारतीयों ने मनाया bjp की जीत का जश्न, मेलबोर्न में bjp कार्यकर्ता जमकर नाचे।
मोदी सरकार की दूसरी पारी के लिए नीति आयोग का एक्शन प्लान, शहरों की हालत सुधारने के लिए इलेक्ट्रिक वाहनों को बनाने के लिए बड़ा फैसला।
इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस के बाद शहरों में केवल इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर ही बेचे जाएंगे। इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर खरीदने पर सरकार दस हजार की बजाय बीस हजार की देगी सब्सिडी। फ्यूल एफिशिएंसी नॉर्म्स तय करने के लिए विद्युत मंत्रालय को दी गई समय सीमा। कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग मैकेनिज्म के ढांचे को दी जाएगी आखिरी शक्ल।
सुप्रीम कोर्ट को चार नए जज मिले। बी आर गवई, सूर्यकांत, अनिरुद्ध बोस और ए एस बोपन्ना जज नियुक्त किए गए। अब जजों की संख्या हो गई इकतीस।
मनी लॉन्ड्रिंग केस में ई डी ने की रॉबर्ट वाड्रा को मिली जमानत रद्द करने की मांग। दिल्ली हाईकोर्ट में दायर की याचिका। ई डी की जमानत रद्द करने की याचिका पर सत्ताईस मई को हो सकती है सुनवाई। हाईकोर्ट ने रॉबर्ट वाड्रा से सोमवार तक मांगा जवाब।
जम्मू कश्मीर के त्राल में आतंकी मारा गया। सूत्रों के मुताबिक मारा गया आतंकी जाकिर मूसा हो सकता है। टेरर फंडिंग केस में आज यासीन मलिक की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेशी। न्यायिक हिरासत की मियाद खत्म हो रही है।
महाराष्ट्र के तापी जिले के कुकुरमुंडा के बेज गांव में पशुओं के बाड़े में लगी आग। आग में पचास भेड़ और एक बाइक जली। तीस लंदन के ओवल मैदान पर टीम इंडिया ने बहाया जमकर पसीना। कल पच्चीस मई को न्यूजीलैंड के खिलाफ है पहला प्रैक्टिस मैच। विराट ने तेज बॉलिंग के खिलाफ की प्रैक्टिस। वर्ल्ड कप से पहले सचिन तेंदुलकर ने दी टीम इंडिया को नसीहत। कहा, अकेले विराट नहीं जीता सकते टीम को वर्ल्ड कप, सभी को जिम्मेदारी उठानी होगी। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व तेज गेंदबाज ब्रेट ली ने बताया जसप्रीत बुमराह को वर्ल्ड कप क्रिकेट का सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज। वर्ल्ड कप में टीम इंडिया की बताया असली ताकत। लोकसभा चुनाव के मौके पर विवेक ओबराय ने फिल्म की कास्ट और मीडिया को पिलाई चाय। अपने हाथ से कुल्हड़ में चाय की सर्व। पी एम मोदी भी बचपन में चाय बेचा करते थे। बॉलीवुड स्टार्स पर भी छाया प्रधानमंत्री मोदी की रिकॉर्ड जीत का खुमार। सलमान खान, अजय देवगन, धर्मेंद्र समेत कई सितारों ने दी पी एम को जीत की बधाई। भारत रत्न लता मंगेशकर ने जीत पर पी एम मोदी को बधाई दी। ट्वीट में लिखा, आपके प्रभावशाली नेतृत्व में भारत की निरंतर प्रगति होती रहे। फिल्म निर्माता अनुराग कश्यप की बेटी को ट्विटर पर रेप की मिली धमकी। अनुराग कश्यप ने पी एम को जीत की बधाई देते हुए इस तरह के अश्लील संदेश देने वालों के खिलाफ एक्शन लेने की गुहार लगाई। कंगना रनौत ने पी एम मोदी की जीत को पकौड़े बनाकर किया सेलिब्रेट। कंगना की बहन रंगोली ने सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की।
सिल्वर स्क्रीन पर फिर गुदगुदाएगी अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी और परेश रावल की तिकड़ी। दो हज़ार उन्नीस के अंत तक हेरा फेरी तीन पर काम शुरू करेंगे प्रियदर्शन।